Hello guys welcome back to the channel hello दोस्तों वेलकम बैक और आज बहुत टाइम बाद मैं ये फेस कैम कर रहा हूँ, यानी एक ऐसा डीप ब्लॉग डाल रहा हूँ। बहुत टाइम से, बहुत दिनों से टाइम नहीं मिल पा रहा था क्योंकि शेड्यूल मेरा ऐसा है, कुछ बिज़नेस का भी बिज़नेस भी मुझे दोस्तों देखना पड़ता है। तो मेरे को समय नहीं मिल पा रहा था और एक ऐसा कोई कंटेंट या ऐसा कोई टॉपिक भी मेरे पास नहीं आ रहा था अभी, जिससे मैं आप लोगों को उससे अवगत करा सकूँ, उससे <laughs> जानकारी दे सकूँ। तो उसके बारे में मैं एक थोड़ा टॉपिक सोच रहा था कि एक ऐसा टॉपिक जो मैं आपको अच्छे से बता सकूँ, अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूँ उसके बारे में और उसके बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा डीप नॉलेज दे सकूँ। तो आज का एक मैंने टॉपिक शॉर्टलिस्ट किया है, आई होप आप लोगों को पसंद आएगा दोस्तों। पसंद बिल्कुल आएगा, आप वीडियो को एंड तक देखिएगा। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको उसके पॉइंट्स बताऊंगा और अच्छे से डीप नॉलेज दूंगा एज मैं पहले आपको बताते आ रहा हूँ। तो आप लोगों के प्यार से ही, आप लोगों के सपोर्ट से ही आज मैं इस मुकाम पे हूँ कि मेरा चैनल ग्रो कर रहा है। और दोस्तों मेरे साथ एक रिक्वेस्ट है और है आप लोगों से, क्या आपको अगर मेरे वीडियोस पसंद आते हैं, आपको ऐसा लगता है कि मेरा इन्फॉर्मेशन ज़रा सा भी अगर आपको ऐसा लगता है कि जेन्युइन है या आपको ऐसा लगता है वो आपके लिए अच्छा है, आप दूसरों को भी उसको कन्वे कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं दोस्तों, तो आपको उसमें सबसे बड़ा सपोर्ट रहेगा। और आपने वो लोग किया, वो कर रहे हैं आप लोग, और मुझे और सपोर्ट चाहिए दोस्तों, ऐसे सपोर्ट आपका मेरा बनाए रखिए, उसी सपोर्ट से, आप लोगों के सपोर्ट से ही मैं आगे बढ़ पाऊँगा। तो दोस्तों आज का व्लॉग हम स्टार्ट करते हैं। आज के व्लॉग का टॉपिक है कि आयुर्वेदिक दवाइयाँ, जो ayurvedic medicines होती हैं, वो एक्सपायर होती हैं या नहीं होती हैं। इसका मैंने एक ये टॉपिक लिया है और इसके बारे में मैं आपको अच्छे से बताने वाला हूं, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। ये मेरा रिक्वेस्ट है आपसे, आपको सारी जानकारी अच्छे से प्रोवाइड होगी और आपको अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ayurvedic medicines का प्रोसेस और ayurvedic medicines किन स्थिति और किन एटमॉस्फेयर पे बनाया जाता है। तो देखिए, मैं आपको इसमें दो डिवीज़न मैंने इसमें डिवाइड कर चुके हैं। दो डिवीज़न मैंने जो इसमें डाले हैं, इसमें वैसे भी दो डिवीज़न ही आते हैं ayurvedic medicines में। एक होता है एथिकल डिवीज़न, दूसरा है क्लासिकल डिवीज़न, या आप इसको एथिकल कॉम्पोजिशन और क्लासिकल कॉम्पोजिशन, ये दो कॉम्पोजिशंस डिवाइड किए जाते हैं ayurvedic medicines में। तो मैं अगर आपको यहाँ हम बात करते हैं क्लासिकल कॉम्पोजिशंस के ऊपर, तो जितने भी क्लासिकल कॉम्पोजिशंस होते हैं उनमें ज़्यादातर आते हैं आसफ, आरिष्ट, यानी लिक्विड जितने भी सिरप्स होते हैं अपने वो आते हैं। भस्म प्रकरण आता है, यानी जितनी भी भस्में होती हैं आयुर्वेदिक में वो आते हैं। वटी कुटी, यानी वटी और गुटिका, ये दोनों एक ही चीज़ें होती हैं, तो जो टैबलेट्स होती हैं आयुर्वेदिक में वो आते हैं। आसव, आरिष्ट, भस्म, वटी कुटी और जितने भी आपके रसायन होते हैं, जैसे गंधक रसायन है, एक एग्जाम्पल के आप ले सकते हैं कि गंधक रसायन के बारे में अगर मैं बात कर रहा हूँ तो ये क्लासिकल कॉम्पोजिशंस में आता है।
एथिकल कॉम्पोजिशंस जो कंपनीज अपना कंपोज करके अलग, जैसे आजकल आपने देखा होगा कि आप एक इन्फॉर्मे एक एग्जांपल लीजिए, जैसे गिलो, गिलो अपन एक चीज़ लेते हैं, गिलो का आपको रस भी मिलेगा, गिलो का सत्व भी मिलेगा, गिलो का सिरप भी मिलेगा, गिलो का जूस भी मिलेगा, गिलो का टैबलेट भी मिलेगा। तो ये आपके सामने गिलो के अलग-अलग रूप रख दिए कंपनीज ने, और पहले भी ये किया जाता था पर एक स्मॉल स्केल पे और जेन्युइन प्रोसेस के द्वारा किया जाता था। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आज की जो कंपनीज हैं, आज की जो कंपनीज हैं वो जेन्युइन तरीके से नहीं कर रही हैं, ऐसा मेरा कहना बिल्कुल नहीं है, इसको आप गलत वे में मत लीजिएगा। पर उनके प्रोसेस में जो आदिकाल से जो प्रोसेस किया जाता है या उसको बोला जाता है या उसको समझा जाता है, आदिकाल से प्रोसेस जो होता है उस पर अगर हम जाएंगे, उसके प्रोसेस पे अगर हम देखते हैं तो वो प्रोसेस कुछ ही कंपनीज हैं जो फॉलो करती हैं। जो शुरुआत में उनको बताया गया था प्रोसेस फॉलो करना, उसी प्रोसेस से वो दवाइयाँ बनाती हैं। तो क्लासिकल कॉम्पोजिशंस की अगर हम बात करते हैं तो क्लासिकल कॉम्पोजिशंस कभी एक्सपायर नहीं होता है दोस्तों। वो इसलिए नहीं होता है कि उसकी जो प्रोसेस है, उसका जो बनाने का तरीका है वो इतना जटिल है और इतना आ, क्या कह सकते हैं आप उसे कॉम्प का उसके जो कॉम्पोजिशंस हैं वो इतने जटिल होते हैं कि उसमें कभी एक्सपायरी का मतलब ही नहीं रहता है। ayurvedic medicines एक्सपायर का मतलब इसलिए नहीं होता है क्योंकि क्योंकि अगर आप आसव आरिष्ट या वटीकोटी या रस रसायन की बात करते हैं तो ये एक्सपायर बहुत ही कम होते हैं। अगर आप ये सोचते हैं कि हम एक्सपायरी डेट डालना ज़रूरी कंपनीज़ को इसलिए है क्योंकि गवर्नमेंट के गाइडलाइंस है, अगर गवर्नमेंट के गाइडलाइंस नहीं होगा तो कंपनीज़ आगे अपना फॉरवर्ड प्रोडक्ट नहीं बेच पाएंगे, उसको सेल नहीं कर पाएंगे। और अभी कुछ कंपनीज ऐसी हैं जिन्हें गवर्नमेंट अप्रूव कर चुके हैं कि वो अपनी एक्सपायरी इन्फिनिटी लिख सकें, यानी अवसान तिथि इन्फिनिटी लिख सकते हैं, अनंत लिख सकते हैं। मैं आगे आपको बताऊंगा कौन सी कंपनीज हैं, उनकी आप मेडिसिन लीजिए और आपको कोई भी चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी आपको ये चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि आप कोई गलत चीज़ ले रहे हैं या एक्सपायरी चीज़ ले रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि उसमें जो जैसे हम आसव आरिश की बात करें यानी सिरप्स की बात करें तो सिरप जितने भी आते हैं आयुर्वेदिक में वो सेल्फ जनरेटेड अल्कोहल होता है, यानी उसमें जो अल्कोहल होता है वो सेल्फ जनरेटेड होता है, उसका कॉम्पोजिशन ही ऐसा होता है कि उसमें अपने आप अल्कोहल जनरेट होता है। तो जब अल्कोहल जनरेट होगा तो उसमें एक्सपायरी का मतलब ही नहीं है। उसका मतलब ये है कि वो जो आसफ है, जो आरिष्ट है, वो कभी भी ख़त्म होने की कगार पे नहीं आएगा। आप उसको चाहे जितना पुराना लें, आपने कभी कहावत सुनी होगी कि आयुर्वेदिक की पुरानी दवाइयाँ जितनी होती हैं, जितनी पुरानी उतनी अच्छी। ये आज के टाइम पे भी लागू होता है दोस्तों। बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो आपको पुराने से पुराने आसफ रीपैक करके देते हैं for your health, for sake of your health, और ऐसा करना भी चाहिए। मैं इसके साइड हूँ क्योंकि जो कंपनीज़ के क्लासिकल कॉम्पोजिशन है, जो शस्त्र शास्त्र और जो भी हमारे वेद ग्रंथों में लिया जाता है, पहले कौन सा है, मतलब आप अगर सोचें तो पहले ना आप कंपनीज होती थी, ना कोई रैपर होता था, ना कोई एक्सपायरी का ऑप्शन होता था, पर एक पहले एक सेंस होता था आदमी में कि उसको वो सेंस कर जाता था कि ये चीज़ यूजेबल है कि नहीं, अगर यूज़ भी नहीं है तो उसको वो अदर यूजेस में प्रयोग करते थे उसका। तो आप आसव आरिश की बात करेंगे या वटिकुटी रस रसायन की बात करते हैं तो ये सब क्लासिकल कॉम्पोजिशंस में आते हैं, तो जो एक्सपायर नहीं होते हैं। आप ये अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दीजिए कि एक्सपायर कोई चीज़ होती है। अगर आपको यूज़ नहीं करना है या हो सकता है आपको उसको लेने पे कुछ आपको डिफरेंस नज़र आ रहा है या आपको कुछ अलग चीज़ महसूस हो रही है तो आप उसको ज़रूर बंद कर सकते हैं। हो सकता है क्योंकि वो आपका बॉडी उसको सूट नहीं कर रहा हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज़ एक्सपायर है, ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। उस चीज़ को आप अपने दिमाग से निकालिए। मैंने आपको दो डिवीज़न में बताया था, एक क्लासिकल कॉम्पोजिशन, दूसरा एथनिकल। एथनिकल में क्या होता है कि कंपनीज खुद अपना मॉडिफिकेशन करता है, यानी जैसे गिलो है तो गिलो का उन्होंने सत्व भी निकाला है, वटी भी निकाली है, रस भी निकाला है और आसव भी निकाला है, यानी सिरप भी निकाला है। तो आप गिलो सिरप में उनने तुलसी मिक्स कर दिया। अकेला अगर गिलो होगा, मैं आप, आप अच्छे से ध्यान सुनिएगा इसको, कि अकेला गिलो का रस अगर आप लेते हैं या घर पे भी बनाते हैं या कंपनीज आपको प्रोवाइड करवाती हैं, एकल औषधि, एक औषधि अगर होती है जो अकेली होती है, जो अकेली प्रोड्यूस की जाती है, अगर उसको आप एक्सपायरी में रखते हैं तो ये गलत बात है, क्योंकि एकल औषधि कभी भी अपना रूप नहीं छोड़ेगी, कभी उसको एक्सपायरी में नहीं होगा। अगर उसमें आप तुलसी मिक्स करते हैं या नीम मिक्स करते हैं, आजकल मिक्सिंग बहुत आ रही है, एलोवेरा के साथ तुलसी हो जाएगा, तुलसी के साथ एलोवेरा हो जाएगा, तुल फिर गिलो हो जाएगा, फिर ऐसी मिक्सिंग जो होती है ना, उसमें एक्सपायरी का डर इसलिए रहता है क्योंकि उसका जो बॉडी नेचर है, उसका जो आयुर्वेदिक का नेचर है, उसके जो केमिकल उसमें अंदर जो भी प्रॉब्लम होगी मिक्स करने के बाद, तो हो सकता है कि वो एक्सपायरी की ओर आ जाए। ये सब चीज़ें एथनिकल कॉम्पोजिशंस में आता है, यानी जो कंपनीज खुद मॉडिफाई करके मार्केट में सेल करती है। तो एकल औषधि पे आप ध्यान रखिए, जो एकल औषधि होती है, एक औषधि अगर आपको मिलता है, जैसे आसव है तो आप किस चीज़ का आसव ले रहे हैं, तो उसमें भी अलग-अलग धाय का फूल, गुड़ या मिश्री या उसकी जो प्रोसेस है बनने की वो आप पढ़िए। आप अगर डीप उसको देखेंगे, आप अगर उस चीज़ को पूरा सोचेंगे, पूरा समझेंगे, तो आप चीज़ को कभी आपको डर नहीं लगेगा, कभी आपको कोई मिसगाइड नहीं कर सकता है कि ये चीज़ गलत है कि सही। आप खुद उसको रिसर्च करिए, खुद उसमें पढ़िए, मैं आपको उसका बताता हूँ। जैसे एक कंपनी है जिसे हम कहते हैं गुरुकुल कांगड़ी फार्मेसी। आपने, मैंने अपने प्रीवियस ब्लॉग्स में बहुत देखा है कि गुरुकुल कांगड़ी फार्मेसी एक आयुर्वेदिक कंपनी है जो जेन्युइन मेडिसिन प्रोवाइड करवाती है इंडिया में, और उनके जितने भी आसव हैं और जितने भी उनकी प्रोडक्ट्स हैं उन सभी पे नो एक्सपायरी लिखा था।
देखिए दोस्तों, जैसे मैं बता रहा था आपको, ये है गुरुकुल का जो मैं आपको बता रहा था क्लासिकल मेडिसिन्स, ये अमृतारिष्ट है, यानी ये गिलो पे बनाया जाता है पूरा। एकल औषधि है गुरुकुल कांगड़ी, आप देख लीजिए गुरुकुल।
Manufacture by Gurukul Kangri pharmacy Haridwar. Sorry, थोड़ा डस्ट है इस पर, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ मैं। इसमें आप देख लीजिए अवसान तिथि, अगर आप नीचे से थर्ड लाइन पढ़ेंगे तो अवसान तिथि इसमें आपको दिख रहा होगा दोस्तों। अवसान तिथि यानी एक्सपायरी डेट होता है, उस पर अनंत लिखा है, आप देख पा रहे हैं अनंत लिखा है। भरने की तिथि लिखी है दिसंबर 2020, 130 एमआरपी है। अवसान तिथि का मतलब होता है एक्सपायरी डेट। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप लोग कंफ्यूज ना हो। अवसान तिथि अनंत लिखा हुआ है इस पर, तो एक्सपायरी इन्फिनिटी है। ये इसकी कॉम्पोजिशन है, मैं आपको बता दूँ। गिलो, दशमूल, काली जीरी, सप्तजा, ये कॉम्पोजिशन जो होते हैं ना वो क्लासिकल कॉम्पोजिशंस होते हैं। आप उसमें थोड़ा अंतर करना सीखें एथिकल और क्लासिकल में। ये क्लासिकल कॉम्पोजिशन है जो रॉ मटेरियल से बनाए जाते हैं। देखिए जैसे गिलो, दशमूल, काली जीरी, सप्तवर्ण की छाल, सौंठ, पीपल, मुस्त, नागकेशर, कुटकी, अतीस, इंद्रायण और गुड़ यानी जैगरी जिसे हम कहते हैं। साथ ही में इसके इंग्लिश नाम भी हैं, आप देख पा रहे हैं अच्छे से। ये सभी क्लासिकल कॉम्पोजिशंस में आते हैं। और गुड़ है, गुड़ में अपने आप ये मैरिनेट होता है और ये रिस्ट है, आरिष्ट है तो इसमें धाई का फूल और वो नहीं डलेगा। आसव में धाई का फूल डाला, डाला जाता है। जीएमपी सर्टिफाइड यूनिट आता है। देखिए दोस्तों, गुरुकुल कांगड़ी का है। मैं आप फिर बता देता हूँ, इसकी जो एक्सपायरी डेट है यानी अवसान तिथि है वो अनंत है, यानी ये कभी एक्सपायर नहीं होगा। तो ये आप ध्यान रखें दोस्तों गुरुकुल कांगड़ी के बारे में।
तो देखा दोस्तों, आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। दो डिवीज़न होते हैं आयुर्वेदिक में, एथिकल कॉम्पोजिशन और क्लासिकल कॉम्पोजिशन। तो जितने भी क्लासिकल कॉम्पोजिशंस हैं उनका एक्सपायर होना मैं नहीं मानता कि होते हैं और नहीं भी होना चाहिए, क्योंकि अगर कंपनीज़ वो प्रोसेस फॉलो कर रही हैं जो पुराने ज़माने से की आ रही है या चली आ रही है, अगर वो प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं तो मुश्किल है कि आपको उसकी कोई साइड इफ़ेक्ट्स हों और वो कोई प्रोसेस मतलब उसका आपको कोई गलत प्रभाव हो। तो क्लासिकल कॉम्पोजिशंस जितने भी हैं, एकल औषधि प्लस क्लासिकल कॉम्पोजिशन, अगर आप ये बात रखेंगे, ये बात सोचेंगे, और उसमें भी रस रसायन वटी कुटी आसव आरिष्ट, अगर आप ये चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो ये कभी भी एक्सपायर नहीं होता है। बहुत सारी कंपनी, जैसे मैंने अभी आपको एक एग्जांपल दिया, उन कंपनी को अलाउ है, उन कंपनी को ये बोलना परमिशन है गवर्नमेंट की साइड से कि आप इसको रख सकते हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि ये चीज़ें एक्सपायर नहीं होती हैं। गुरुकुल कांगड़ी का मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, जो उनके आसिफ जितने भी आते हैं सिरप अगर आप देखते हैं उन सभी में अवसान तिथि अनंत लिखा आता है। यानी अवसान तिथि अनंत का मतलब ये होता है कि जो एक्सपायरी डेट है वो इन्फिनिटी है, वो कभी एक्सपायर नहीं होगा, क्योंकि वो सेल्फ जनरेटेड अल्कोहल बेस पे बनाया हुआ है, तो उसमें जितना पुराना आसव होगा उतना अच्छा आपको लाभ पहुंचाएगा। एथिकल कॉम्पोजिशंस में आप देख सकते हैं या तीन या पाँच साल की एक्सपायरी दिया जाता है, और जितने भी सिरप्स आते हैं उन सब में दस से बारह साल या बीस साल की डेट लिखी आती है और वो कभी होता ही नहीं है दोस्तों। तो आप इस चीज़ को बिल्कुल दिमाग से निकालिए कि आप कोई आयुर्वेदिक मेडिसिन में आप कोई भी चीज़ में कंफ्यूज हो रहे हैं, आपको ऐसा लगता है कि मेरे जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए या मैं कहीं से आपको गलत लग रहा हूँ या मेरे पॉइंट्स कोई छूट गया है या आप ज़्यादा जानते हैं, तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर है और उसमें आप बता सकते हैं मुझे कि मैंने उस चीज़ में क्या पिक नहीं किया या क्या आप आप लोग मुझे खुद सजेशन कर सकते हैं। तो मैं उसका आपको और डिटेल बताऊंगा कि आप कहाँ गलती कर रहे हैं या आपको क्या जानना है, तो आप मेरे से डायरेक्ट पूछ सकते हैं। ये एक ज़रिया, एक मेरा कोशिश है आप लोगों को कि इन पॉइंट्स को क्लियर करना कि क्लासिकल कॉम्पोजिशंस आयुर्वेदिक में जितने भी होती हैं वो एक्सपायर नहीं होते हैं और जितनी भी मेडिसिन्स होती हैं उन सभी को आप क्वांटिटी जितना आपको अगर मालूम है, मात्रा का अगर आपको ज्ञान है या आप जिसको बता रहे हैं या जिससे आप पूछ रहे हैं मात्रा का अगर उन्हें ज्ञान है, तो कोई भी चीज़ कभी भी आपको नुकसान नहीं करेगी। आयुर्वेदिक बहुत ही अच्छा पैथी है, एक अच्छा जरिया है आपकी बॉडी को निरा निरोगी रखने में। तो आप आयुर्वेदिक को अपनाएं। आयुर्वेदिक के साइड इफ़ेक्ट्स कुछ नहीं होते हैं, ना उसमें एक्सपायरी आता है, बस आप ये ध्यान रखिएगा। एथिकल कॉम्पोजिशन और क्लासिकल कॉम्पोजिशन दो डिवीज़न होते हैं, तो उसमें आपको थोड़ा समझ के चलना पड़ेगा। तो दोस्तों ये छोटा सा व्लॉग आई होप आप लोगों को समझ में आया है। अगर आपको पसंद आता है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सजेशन दीजिए आपको किन चीज़ों के बारे में जानना है, क्या आपकी क्वेरीज़ हैं, क्या आप हर एक के इलाज के बारे में मैं कोशिश करूँगा कि आपको अच्छे से अच्छा इलाज बता पाऊँ, अच्छे से अच्छा एक गाइड कर पाऊँ आप लोगों को, जिससे आपके जितने भी रोग हैं वो सब दूर हो जाएं। मेरा कोशिश यही है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे से कांटेक्ट करिए, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, हर एक के बारे में मैं आपको बताऊंगा, आप सजेशन भी कर सकते हैं मुझे, मैं आप सजेस्ट करिए टॉपिक्स में, उस पर भी डिटेल ब्लॉग बनाऊंगा। So that's all for today guys. I hope you guys like this video. Please subscribe to my channel, share much as can with your family friends. तब तक के लिए बाय।